जय गोलजू महाराज। आप सभी का इंतजार अब खत्म हो चुका है। जी हाँ, रुद्रपुर का पहला गोलू देवता जी का मंदिर जो है बनकर लगभग तैयार हो गया, जिसकी प्राण प्रतिष्ठा आठ तारीख को है सर,
आठ तारीख को कलश यात्रा के साथ और जो स्वरूप विग्रह स्वरूप आया है गोलजू महाराज का, वो नगर भ्रमण होगा। वो महिलाएं कलश यात्रा के माध्यम से दक्ष चौक तक और वहाँ मंदिर से वापस इस स्थान पर आएंगी गोलजू के चरणों में। और ये कार्यक्रम आठ अक्टूबर से प्रारंभ होगा और नौ अक्टूबर को प्रातः पाँच बजे से गोलजू महाराज की पूजन और प्राण प्रतिष्ठा, उनके पांच दिवास जो अन्नावास है, फलावास है, पुष्पवास है और जलवास है और वस्त्रवास है, इन वासों के साथ जो देव पूज्य लोग हैं, जो देव आदेश करने वाले लोग हैं, जिनके शरीर में वो देवता वास करेगा, ऐसे लोगों के सानिध्य में, वेदाचार्य ज्योतिषाचार्यों के सानिध्य में ये कार्यक्रम अनवरत अपने आगे बढ़ेगा।
आठ अक्टूबर से।
और शाम को आरती, उसके पश्चात सात बजे से परंपरागत जो देवलोकों में जागर की परंपरा है, वो ट्रेडिशनल जागर यहाँ पर लगेगा, जो विशेष बात रहेगी, और वो देर रात्रि तक चलेगा। और दस अक्टूबर को प्रातःकालीन सूर्योदय से पहले पूजा, दूसरे प्रहर का जागर, और उसके पश्चात आरती, पूजन, हवन होगा, विशाल हवन। उसके पश्चात यहाँ पर एक विशाल भंडारा गोलजू महाराज के आदेश पर, उन देवाचार्यों के आदेश पर यह कार्यक्रम संपन्न होगा।
देखा जाए तो गोलजू महाराज उत्तराखंड में एक ऐसे महाराज के रूप में हैं जो न्याय के देवता माने जाते हैं और बहुत दूर दूर से लोग उत्तराखंड स्पेशल आते हैं इनकी पूजा करने, इनसे मन्नतें मांगने, घंटियां टांगने तक आते हैं लोग, घंटियां का एक मन्नत मांगते हैं। यहाँ पर गोलजू महाराज का आना, इस मंदिर का स्थापित होना अपने आप में बहुत बड़ी बात
निश्चित रूप से जस्टिस ऑफ गॉड, पूरे विश्व में जस्टिस के रूप में कोई मंदिर नहीं है।
नहीं है।
और उत्तराखंड की परंपरा के हिसाब से बताऊं, चितई मंदिर में एक केंद्रीय गृह मंत्री रहे, उनका नाम लेना बेहतर नहीं है क्योंकि अब वो आध्यात्मिक वास में आ चुके हैं। उन्होंने अपने चालक से कहा, क्या तू ये पत्थरों की पूजा कर रहा है? तो उसने कहा, नहीं सर, ये पत्थरों की पूजा नहीं है, यहाँ देववास है।
देववास है,
लेकिन उनकी हठधर्मिता थी, वो उतरे और आप यकीन मानेंगे वो वाहन वहां से नहीं चल पाया, पहिए पत्थर की तरह भारी हो गए।
नहीं चल पाया।
उनको जब आभास हुआ और जानकार लोगों ने बताया, वहां के लोकल लोगों ने, तब उन्होंने क्षमा मांगी और हर वर्ष बताते हैं कि वो अनवरत चितई मंदिर आए और जितने कार्य जो विघ्नता थी वो फिर धीरे धीरे दूर हुए। इसी तरह से जिस व्यक्ति को न्यायालय में न्याय प्राप्त नहीं हो पाता, ऐसी मान्यता है कि इन मंदिरों में गोलजू महाराज न्याय के देवता के रूप में आज भी शपथ पत्र लगते हैं। इसका प्रमाण है चितई गोलू मंदिर में, इसके प्रमाण है घोड़ाखाल भवाली मंदिर में, इसके प्रमाण है चंपावत मंदिर में, कि जहां पर आज भी न्यायिक लोग भी, न्यायिक व्यवस्था से जुड़े हुए लोग भी उन शपथ पत्रों के माध्यम से अपने न्याय के लिए एक पुकार करते हैं और उन्हें न्याय मिलता है। और जहां तक तराई की बात है, ये भी गोलजू का एक आदेश हुआ होगा। दो वर्ष पूर्व पहले यहाँ पर एक यात्रा आई, उसमें एक अवतरण हुआ और उन्होंने कहा यहाँ पर, उसमें उसमें तत्कालीन जितने भी अधिकारी थे, न्याय के, पुलिस प्रशासनिक अधिकारी और जिला प्रशासन के अधिकारी भी थे, उन्होंने ये माना कि यहाँ पर होना चाहिए और यकीन मानेंगे वो देववास का आदेश हुआ है और आज फलीभूत हो रहा है। हम तराई वासी और शैल परिषद इस बात के लिए बहुत ऋणी रहेगी तराई वासियों के लिए कि जिनके सहयोग से, अन्य सहयोग से ये मंदिर का निर्माण हुआ, सहयोगकर्ताओं का। और दो दिन बाद इसमें विधिवत गोलजू विराजेंगे और जस्टिस ऑफ गॉड, जिनको दूर जाने में दिक्कतें होती हैं, मैं समझता हूं उनको यहाँ पर हम निवेदन अर्पित करेंगे जागर के माध्यम से, वो सबको यहाँ पर उनका आध्यात्म मिले।
क्या क्या मेरे साथ सुरेश परिहार जी हैं। परिहार जी, लोगों की मान्यताएं गोलजू देवता को लेकर बहुत अंदर तक हैं। लोग दिल से पूछते हैं इन्हें, जब मन्नतें मांगी जाती हैं, बाकायदा एक एक शब्द लिख के जब दिया जाता है तो वो दिल से रोते रोते लोग दिखते हैं और मन्नतें उनको अर्पित की जाती हैं। यहाँ पर ये सब चीज़ें आना अपने आप में उन भक्तों के लिए वरदान स्वरूप है।
सबसे पहले तो मैं गोलू महाराज के चरणों में नमन करता हूँ। जो आपने कहा मुझे लगता है कि बिल्कुल अक्षरशः सारी बातें सही कही और न्याय के देवता हैं और इस पूरे देवभूमि के प्रमुख देवता हैं, जिनको जहाँ अभी जैसे दिवाकर जी ने बताया कहीं जब न्याय नहीं मिलता तो लोग वहां जाकर अपना मत्था टेकते हैं, कुछ लिख के लगाते हैं, कुछ स्टाम्प पे लगाते हैं और लोग जब मान्यता पूरी होती है तो लोग घंटियां चढ़ाते हैं।
वहाँ जाते घंटे आ जाते।
ऐसे बड़े बड़े मंदिर हैं। ये हमारा सौभाग्य है। मैं सैल सांस्कृतिक समिति जो हमारी है उसका धन्यवाद भी करूंगा कि इस तराई क्षेत्र में और ऐसे न्याय के देवताओं की स्थापना यहाँ पर हो रही है। मैं ये जनता जो जो आपकी देख रही है, आठ तारीख से कार्यक्रम प्रारंभ है, जो जिस समय आ सकता है आठ नौ दस, और मैं समझता हूं जो ना आ सकता हो वो वहीं बैठ के अगर गोलू देव का देवता का स्मरण करेगा, उसके बाद वो देखे कि इस देवता में क्या चमत्कार है, क्या ईश्वरीय शक्ति है। हम लोग धन्य भाग्य हैं कि हम लोग इस कार्यक्रम में सहभागी होंगे, देखने को मिलेगा। हम इस पीढ़ी के नौजवान हैं जो अपने गोलू देवता की पूजा अपने क्षेत्र में कर सकेंगे। इसके लिए मैं सैल समिति का धन्यवाद करता हूँ।
तो आठ, नौ और दस तारीख को आप सभी ने पहुंचना है। ये रुद्रपुर का खेड़ा के से आप जब जाते हैं गंगापुर रोड पर, हाँ गन्ना भवन के पास, तो ये मोदी मैदान के बिल्कुल जस्ट सामने ये मंदिर गोलजू देवता का एक विशाल मंदिर आप सभी के लिए यहाँ पर तैयार हो चुका है, जिसमें गोलजू महाराज जो है पधारने वाले हैं और आप अपनी सभी मन्नतें, अपनी प्रार्थनाएं और अपने आशाएं, विश्वास को लेकर यहाँ पर आ सकते हैं।
गंगापुर रोड गन्ना भवन के पास, मोदी मैदान के सामने। एक संदेश और है इसमें, उत्तराखंड की जो भौगोलिक परिस्थिति है, पूरे उत्तराखंड को कई जोन में बांटा गया है, जैसे गढ़वाल, कुमाऊं, जौनसार, भावर, तराई।
जी प्लीज।
तो पांच ये वो स्वरूप जहां पर गोलजू महाराज अलग अलग रूपों में जाने जाते हैं न्याय के देवता के रूप में। कुमाऊं की बात करूं तो यहाँ गोलजू महाराज के रूप में, गढ़वाल की बात करूं तो कंडाली देवता के रूप में, और जौनसार में महासु देवता के रूप में। तो ये जो प्रवास है यह तराई को मिल रहा है और ये नेपाल तक इसकी मान्यता है, नेपाल से भी लोग यहाँ पहुँच रहे हैं। और आप यकीन मानेंगे ग्वालियर, झांसी भी इसके स्वरूप आए गए हैं। और इस बार पीलीभीत से भी लोगों की इच्छा है कि ये जो पाँच नवंबर को जो गोलजू संदेश यात्रा पूरे प्रदेश में जो चंपावत से प्रारंभ होगी चार नवंबर को, और चौबीस दिन का इस समय है, फिर वहीं समाप्त होगी। ऐसे लोग हैं पीलीभीत से, झांसी से कि हमारे क्षेत्र में भी इस यात्रा को लेके आइए। तो मेरा निवेदन है कि अग्रिम आवेदन भी कर रहे हैं, अग्रिम आमंत्रण भी कर रहे हैं। पाँच नवंबर को पूरे प्रदेश के लोग यहाँ पर वो डोली यात्रा के साथ पहुंचेंगे इसी मंदिर पर। उसके लिए भी आपके चैनल के माध्यम से सभी आध्यात्मिक लोगों का मैं आह्वान करता हूँ, उस दिन भी जरूर रहेंगे यहाँ पर शाम के टाइम पे। धन्यवाद।
जरूर पहुंचिएगा आठ, नौ और दस अक्टूबर को। धन्यवाद।